इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Simpalm Soft Gelatin Capsule का इस्तेमाल पेट फूलना और पेट में दर्द में किया जाता है। यह पेट और आंतों में अधिक गैस बन जाने से होने वाली दिक्कतों और दर्द से राहत दिलाता है। Simpalm Soft Gelatin Capsule gas को बनने और जमा होने से रोकता है। यह गैस को आसानी से निकलने में मदद करता है और रोगी अधिक मात्रा में गैस निकाल सकता है, जिससे पेट और आंतों में असहज या दर्दनाक दबाव कम हो जाता है। यह दवा डॉक्टर द्वारा सुझाई गई खुराक और अवधि में भोजन के बाद सोते समय ली जाती है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। अपने डॉक्टर और डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि कुछ दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती है। Simpalm Soft Gelatin Capsule से कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे डायरिया यानी कि दस्त और पेट खराब होना। यदि आपको किडनी की समस्या है तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।